नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। और आज है संडे, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम रखते हैं क्यू एन ए सेशन, जिसमें epfo से जुड़े बेसिक सवालों के जवाब अब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और आज के वीडियो का पहला सवाल है कि क्या Date of exit update करे बिना PF का सारा पैसा निकाल सकते हैं? इसका जवाब यह है दोस्तों कि Date of exit update करे बिना आप PF का सारा पैसा नहीं निकाल सकते। हाँ, आप एडवांस PF जरूर निकाल सकते हैं Date of exit update करे बिना, लेकिन जब तक आप Date of exit update नहीं करते अपने PF अकाउंट में, तब तक आप PF का पूरा पैसा यानी कि फॉर्म 19 और फॉर्म 10C आप नहीं भर सकते और अपना PF का पैसा नहीं निकाल सकते। दोस्तों वीडियो का अगला सवाल है कि UAN number activate करने पर Date of birth mismatch का एरर आ रहा है और UAN number activate नहीं हो पा रहा है। दोस्तों इसका जवाब ये है कि अगर आपको भी ऐसा एरर आता है, Date of birth mismatch का अगर एरर आपको भी देखने को मिल रहा है अपना UAN number activate करने पर, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको वो डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है जो आपके PF अकाउंट में एंटर है। वो आप कैसे पता करेंगे? वो आप Employer से पता कर लीजिए। Employer से आप, अ, डिटेल निकलवाइए अपने PF अकाउंट की, वहाँ पर पता चल जाएगा कि कौन सी डेट ऑफ बर्थ आपके PF अकाउंट में दर्ज है। वही डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करना है UAN number activate करने पर। आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगा, मैंने उस वीडियो में कंप्लीट बताया है कि कैसे गलत डेट ऑफ बर्थ दर्ज होने पर अपना UAN number activate करें। दोस्तों वीडियो का अगला सवाल है कि Date of exit गलत update हो चुकी है और कंपनी भी बंद हो चुकी है, अब उसे कैसे ठीक करवाएं? इसका जवाब ये है दोस्तों कि Date of exit अगर आपकी गलत update हो जाती है तो उसे सही करवाने का एक ही सॉल्यूशन है, एक ही रास्ता है कि आप जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म भरें, उसमें ये सारी जानकारी आपको बतानी है और, और अपने क्षेत्रीय PF कार्यालय में उसे जमा करवाना है। अब यहाँ पर बात आती है कि कंपनी बंद हो चुकी है तो उसका क्या रोल है। उसका रोल ये रहता है दोस्तों कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म आप जब भरते हैं तो जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म में Employer के सील और साइन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब अगर कंपनी बंद हो जाती है तब ऐसे केस में क्या करना है? ऐसे केस में दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में बताया था, आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगी, वहाँ पर मैंने बताया था कि जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म में जो सील और साइन होती है, अगर कंपनी बंद हो चुकी है तो आप उस बैंक के मैनेजर के सील और साइन लगवा सकते हैं जिस बैंक का अकाउंट आपके UAN अकाउंट यानी कि PF अकाउंट में ऐड है। उस बैंक के मैनेजर के आप सील और साइन लगवा सकते हैं और अपना जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म कंप्लीट करके PF अकाउंट में जमा कर सकते हैं। उससे आपकी Date of exit update और सही हो जाएगी। दोस्तों वीडियो का अगला सवाल है कि kyc approve होने में कितना समय लगता है। इसका जवाब यह दोस्तों कि kyc approve होने में लगने वाला समय कहीं पर भी लिखित में नहीं है कि इतना ही समय kyc approve होने में लगेगा, लेकिन हाँ, सिर्फ आप इतना कर सकते हैं कि जब आप kyc की रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं अपने PF अकाउंट में, फर्स्ट अप्रूव से Employer के द्वारा किया जाता है।
वहाँ पर आप ये कर सकते हैं कि Employer के अप्रूवल में देरी ना हो तो आप जैसे ही kyc सबमिट करते हैं तो अपने Employer से कांटेक्ट करके उस kyc को जल्द ही अप्रूव करवा लें एक या दो दिन में। जैसे ही वो kyc Employer द्वारा अप्रूव हो जाएगी उसके बाद फील्ड ऑफिसर तक पहुंच जाएगी। यहाँ पर फील्ड ऑफिसर पाँच से दस दिन या पंद्रह दिन का समय भी लग सकता है। पंद्रह दिन के अंदर अंदर ही आपकी kyc approve हो जाएगी और आपके PF अकाउंट में कंप्लीट kyc हो जाएगी। दोस्तों वीडियो का आखिरी सवाल है कि PF अकाउंट और बैंक अकाउंट में नाम अलग-अलग दर्ज है तो क्या claim sattle हो जाएगा? दोस्तों इस जवाब को बहुत ध्यान से सुनिएगा कि क्या होता है कि PF अकाउंट में हमारा कुछ और नाम होता है। PF अकाउंट में जो नाम होता है वो आधार कार्ड के बेस पर होता है, यानी कि जो आधार कार्ड में नाम है वही नाम PF अकाउंट में होता है। लेकिन बैंक अकाउंट में कुछ और नाम अगर दर्ज है और वो बैंक अकाउंट आपने लिंक कर दिया अपने PF अकाउंट से, और जब आप क्लेम करेंगे तो आपका claim sattle नहीं होगा, वहाँ पर नाम mismatch की प्रॉब्लम आ जाएगी और आपका क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा। तो आप कोशिश ये करें कि अपने डॉक्यूमेंट जो kyc में रखते हैं, यानी कि आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक अकाउंट, इन तीनों में वही नाम रखें जो आपके PF अकाउंट में है, तो वहाँ पर claim sattle हो जाएंगे, नहीं तो आपके क्लेम रिजेक्ट हो जाएंगे। दोस्तों कैसा लगा आपको आज का क्यू एन ए सेशन? आपके भी कुछ ऐसे ही सवाल हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या social media account INSTAGRAM, TWITTER और FACEBOOK पर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें।